श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। दोस्तों, आप सभी को भगवान भोलेनाथ की कृपा आपके और आपके पूरे परिवार पर सदा सदा बनी रहे। भगवान शंकर पर चढ़ा हुआ जल, शिव जी पर समर्पित किया हुआ जल, थोड़ा सा जल उसे समय से बचा हुआ शिव मंदिर से लाया हुआ कुंडकेश्वर महादेव के नाम का जल पीपल के वृक्ष के नीचे चढ़ा देने पर किसी भी ग्रह, चाहे शनि बेकार चली रहा हो, चाहे राहु बेकार चल रहा हो, चाहे कि तू बेकार चल रहा हो, चाहे भूत हो, चाहे बृहस्पति हो, कोई भी ग्रह नवग्रह में से कोई भी ग्रह अगर आपका बेकार चल रहा है, आपने शिव मंदिर में गए, शंकर जी पर चढ़ा हुआ शंकर जी पर जल समर्पित कर इस कलश में थोड़ा सा जल बचा लीजिए और वह जल कर अगर आपने पीपल के वृक्ष में दे दिया है, कुंडकेश्वर महादेव के नाम से ग्रह अपने आप अनुकूल होने लगेगा। या दो जगह पर काम करता है, ध्यान दीजिएगा, कुंडकेश्वर का नाम दो जगह काम करता है, औषधि के लिए एक, क्रोध के लिए। घर में ऐसा लग रहा है कि परिवार टूट रहा है, माता और बच्चों की नहीं बन रही, सास बहू के नहीं बन रही, भाई भाई की नहीं बन रही, कुटुंब कबीले में नहीं बन रही, उसकी जगह पर भी कुंडकेश्वर का जल काम आता है। पर कुंडकेश्वर का जल वहां पर कैसे काम आता है? पीपल के पत्ते को जो बीच से झाड़ा हुआ हो उसे पीपल के पत्ते को पीपल के वृक्ष के नीचे रखकर कुंडकेश्वर महादेव के नाम से पीपल के पत्ते की जो लोग होती है, पीपल के पत्ते का जो अग्रवाल होता है, आगे का जो मुख होता है उसको पीपल की वृक्ष की ओर होना चाहिए, डंडे का मुख तुम्हारे और होना चाहिए पीपल के पत्ते की और खून मुकेश्वर महादेव के नाम से भगवान शंकर को जब हम समर्पित करते हैं, घर का नाम और गोत्र का स्मरण कर कर, तो उसे परिवार में विवाद समाप्त हो जाता है, आपस में प्रेम बढ़ता प्रारंभ हो जाता है। कुंडकेश्वर का शिव भक्ति की और अगर महाराज श्री श्री शिवाय आगे वर्णन किया, महाराज पार्वती जी ने शिव जी से कहा, प्रभु भोलेनाथ है, त्रिलोकदर्शी है, कैलाश ही है, अविनाशी। आज के पुत्र राम और काम यह दोनों बड़े प्रबल के घर में संतान नहीं है, दोनों नेता तब साधना पानी में जाकर करें, जल में बैठकर तब साधना करें, मगर आया कारण को खो गया। राम को लगा कि मेरे भाई को मगर खा गया, मुझे यहाँ बैठकर तब नहीं करना है, तो भूमि पर बैठा, चारों तरफ से अग्नि लगे, बीच में बैठकर तब करने लगा। भगवान ब्रह्मदेव ने कहा, मांगू तुम्हें क्या चाहिए महाराज दीजिए कि मेरे घर में संतान नहीं, पुत्र नहीं, तो मुझे पुत्र प्राप्ति हो। भगवान ब्रह्मा जी ने वर दे दिया, तुम तपस्या कर कर उठकर जब जागे जाते समय जिसको प्रेम से देख लोग उसी से तुम्हारा पुत्र प्राप्त होगा। जब जाने लग जाते समय एक माही से एक भैंस निकाल कर जा रही थी और राम ने उसे महेश को प्रेम से देख लिया, उसे भैंस को उसे भैंस को उसे भैंस को प्रेम से देखा तो भैंस का गर्भ ठे है।
गया। भैंस जब गर्भ ठहर तो उसने घर गई तो उसका जो पति था वैसा महिषासुर ने देखा कि मेरी पत्नी का गर्भ कैसे ठहर गया, तो ध्यान कर तो मालूम पड़ा इसके गर्भ में राम का पुत्र है। इसको क्रोध आया, पैसा दौड़ कर गया भैंस और उसने जाकर राम को मार दिया। राम मार मार नगर के लोगों ने उसका अंतिम संस्कार कर तो भैंस को लगा, भाषा को लगा कि इसका पुत्र मेरे गर्भ में है, मैं इसकी पत्नी का लाऊंगी, क्यों ना इसके साथ सती हो जाऊं। और भैंस जलती हुई चिता में कूद गई। जैसे ही जलती हुई चिता में होती कूदते हैं, उसे भैंस का पुत्र उत्पन्न हो गया। धक हुई चिंता की अग्नि में से बाहर निकाला, उसका नाम महिषासुर हो गया। महिषासुर ने ब्रह्मा जी का पर प्राप्त कर कि मुझे भर दो, मैं किसी के हाथ से ना मारो। ब्रह्मा जी ने कहा ऐसा नहीं हो सकता, मरना तो पड़ेगा, तो अगर भर दीजिए, अगर मारो तो किसी स्त्री के हाथ से मारो। तथा सुख कर दिया। महिषासुर ने चारों तरफ जाकर मचा दिया, कोई उसको करने वाला नहीं था। तब देव आदि देव महादेव के पास में जाकर निवेदन कर आप कुछ करिए और इस महिषासुर को मार दीजिए। शिव जी ने कहा कि महिषासुर को तो स्त्री मारेगी, लक्ष्मी जी से जाकर कह दो, लक्ष्मी जी मार मारेगी। भगवान विष्णु का लक्ष्मी जी नहीं मार सकती, क्योंकि लक्ष्मी जी में इतना बोल नहीं कि वह महिषासुर को मार सके। क्यों? क्योंकि लक्ष्मी जी में जो बाल था, माता लक्ष्मी ने अपने पति को डोट श्राप देकर उसे बोल से मुक्त हो चुकी है। एक बार माता लक्ष्मी सिंगर कर रही थी और भगवान विष्णु का आगमन हो गया और भगवान विष्णु का आगमन हुआ तो लक्ष्मी जी ने भगवान विष्णु लक्ष्मी जी को देखकर मुस्कुरा दिए, हंस दिए। लक्ष्मी जी को क्रोध आ गया और क्रोध में आकर कहा, नारायण तुम मुझे देखकर हंसते हो, मैं तुम्हें श्राप देता हूं कि तुम्हारा सिर कट जाए और तुम्हें घोड़े का मुंह लग जाए, क्योंकि तुम घोड़े जैसे वहां से भगवान विष्णु का है। कबीर अवतार हुआ। लक्ष्मी जी के इस श्राप से घोड़े का मुख लग गया तो लक्ष्मी ने अपने पति जिसे आप शब्द का दिए थे, इसलिए इसमें बोल नहीं है, तो सरस्वती से कहो वह महिषासुर को मार देगी। सरस्वती में भी बबल नहीं है कि वह महिषासुर को मार दे, क्योंकि एक बार ब्रह्मा जी यज्ञ कर रहे थे, उसे यज्ञ में ब्राह्मण कर रहे थे। जल्दी से सरस्वती को लेकर आओ, वीणा देवी को लेकर आओ। ब्रह्मा जी बार बार जाकर कहते बिना चलो सरस्वती चलो सरस्वती चलो देवी चलो ब्राह्मणी चलो, पर सरस्वती देवी नहीं गई। ब्राह्मणों ने कहा यज्ञ का मुहूर्त निकल रहा है, ब्रह्मा जी कुछ तो करना पड़ेगा। ब्रह्मा जी ने कहा आपको जो करना है करो। तभी ब्राह्मणों ने गाय को खड़ा कर, गौ माता को खड़ा कर कर वेद की ध्वनि करने लगे। ब्राह्मण जब वेद की ध्वनि करने लग गए को खड़ा कर कर जब वेद के ध्वनि करें तो गौ माता के मुख से वेतन माता गायत्री को प्रकट कर ली। आशा करते हैं कि यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे वीडियो के नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। श्री शिवाय नमस्तुभ्य, राधे राधे।